करंडा बलाक में चाड़ी पूर गाउं है जहां पे हम इसम आये हुए हैं यह एक बड़ा ही रमडी अस्थल है यहां पे माच चंडिका का एक दिव्य मंदिर है अगर हम बात करें चंडिका इसमाता की तो जब संकर भगवान के मना करने के बाद भी अपने पिता घर जाती है और अपने पति के अपमान के कारण जो है यग्यकुंड में अपने शरीर की आभूपी एक प्रकार से कहें कि प्रजलित कर उन्हें आत्मदा किया उसके प्रडाम सुरुप संकर भगवान कुपित हुआ उनके सरीर को लेके धर्ती पर बिचरन करने लगे और उनके सरीर को विष्ण भगवान ने तंकर भगवान के सानिद्य से दूर करने के लिए जब अपना सुदर्थन चक्र चलाया तो वह बावन खंड में विवाजित हुआ और खंड धर्ती के भिन भिन जगों पर उनके सरीर का टुकड़ा गीरा और वह बावन सक्ति कीठों के नाम से जाना जाता है और यह जो है अस्थान जो है गाजीपूर जनपत से करीब 22 किलोमीटर की दूरी पर है और यह चंडिक देखने को मिलता है लेकिन सबस् saying और बात यह है कि यहां पे इस गाउं की एक सती माता का भी मंदीर है जो बहुत ही पूर्ण दासमिन और धेंब्द मता के मंदीर के पास ने थे रायसाव लोगलों की सती माता का मंदिर था यानि वहां के राय साव लोग आते थे यहां चाणीपुर में अपनी सती माता का बंदन पूजन करने के लिए इसी बावत आज जो है चाणीपुर गाओं के लोगों ने जिनकी स्रद्धा है माता के प्रती चुकि मंदिर जी इसे वस्ता में पड़ा हुआ था औ और इन्हों ने इस मंदिर का जिर्णो धार किया है और इन्हों ने अपने मंदिर के साथ साथ धुवारजुन की सती माता का भी मंदिर बनाया और वह आपको हम दिव्यदर्थन कराते हैं ये बगल में एक मंदिर है जो है संकर भगवान का ये भी बहुत पुराना मंदिर है आईए इस बावात हम मंदिर से प्रोष करते हैं सतीमा के मंदिर से और जानने का प्रयास करते हैं कि ये मंदिर कितना पुराना है और जिन लोगों ने इस मंदिर को बनाया है और पहले उनके पुरोजों ने बनवाया अब इस समय ये रूप में इन लोगों ने बनवाया है त कहीं न कहीं चिस गाउं का देवाला है और सिवाला अगर तुरुस्त नहीं होता तो गाउं पे तरह तरह की आपदाया आती है आई-सी स्थिक्यों में आपना का दसन कराते हैं अजय आपके आपके जोनों शाथी नाथा का तो एक फूंड बना है और यह मात पो मंदी के अंदर ने करते हैं यह है जो गुवाजूट की है और इनके खिल बरव उने यह इस गाउं की यानि चाविक्यों माँ की सथी माता है अन्यव दिगाई द्रिकली यह सथी माता है गाउं की और आप देशकते हैं कि इस प्रकार से यहां के लोगों पिस रजदा है तुनों माता ने करती कि इनके बिसे में जानता है कि इनके बिसे में जानता है कि अपके मनवे ऐसी क्या बाते हैं इसके और से आप शुपरिस का निर्मार करता हैं इस बावत हम यहां जो मंदिर का निर्मार करवाया है यह तो कि मंदिर जिन स्थिति में था तो इस बावत हम बात करते हैं कि अपना पर से देते हुए बताएं यह मंदिर पुराना है यह दो मंदिर यहां पर हैं उनके बिसे में जानकारी प्रदान करें और यह आपकी नक्या वह जैसे कुल्डे भी होती है क्या क्या इस्तिन रहे मंदिर पूराना है इस मेरा नाम राक्या सुराइं और यह सो साल से भी पुराना मंदीर यहां के बड़े बजूर्ड है और बताते हो कि उनके जनम से पहले का मंदिर यहां पे बना हुआ था और आज इसको जोहुद्दार इनोइशन करके आज मंदिर के जिनोधार में पैसा खर्च हुआ है यह सामोहिक खर्च हुआ या पिर ज़क्तिगत आप ने खर्च है यहां के लोगों के मेहनत का प्रेंद है कि मंदिर का रिनोवेशन धिनोधार हुआ है माता जी का मंदिर स्वयम माता जी खुद्धी बना लेगी आप चानते हैं यह आप लोंके जंज से पहले का है या पुर्वुजोग के अनुशार यह बहुत पुराना स्वासाल के बिए पुराना बंद है और इसका बहुत सत्वी है जिन्होंने ए चाणिपूर और ध्वारज तो यह रही स्थिति जो है सती माता मंदिर के दुशान जैसा आपने बताया कि यह दुवारजुन गाओं के लोग भी आते हैं तुजाचन के लिए चानिपूर के लोग भी आते हैं तुजाचन के लिए यह पुरे गाओं के सहयोग से मंदिर बने आ गया तहीं ने कहीं चान